रोजाना ग्यान वर्धक चीजों को जानने के लिए आप हमारे शेनल को सब्सक्राइब जरू करें और शाथ ही बेल आइकन को प्रेश कर दें ताकि आपके राशिष से रिलेटेड जूरी सभी महत्पून जानकारियां आपको समय समय पर मिलती रहे नमस्कार दोस्तों जैमात दोस्तों हम इस वीडियो में जानेगी आपकी खुश्यों के साथ साथ ऐसी कौन-कौन सी परिशानिया और कश्चों को लेकर आने वाली है जिसे आपको शाब्धान रहना है और शाथ ही हम आपको बताना चाहेंगे आश आपकी ग्रहों की इस्तिति कैसी रहेंगी क्या-क्य योग बनेंगे और इन सब चीजों से लेकर आपके राशी पर क्या आशर होगी हम पूरी विश्तार से जानेंगे तो आप इस वीडियो को मिश बिल्कुल भी ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें जिने वीडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गए आ आप जरूर देखेंगा आपको काफी अच्छा लगेगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं आज के पंचांग से आज 25 अप्रेल 2021 दिन रभीवार का है तिथी की बात करें तो शुकल पक्ष की त्रियोदशी तिथी बन रही है चो कि यह ठीक शाम के 4 बचकर 13 मिनट तक चलेगा और शुकल पक्ष की त्यतूरदशी नामक तिथी प्रारम हो जाएगा नक्षत की बात करें तो हश्त नामक नक्षतर बन रही है चो कि यह ठीक शुबह के 4 बचकर 23 मिनट चलेकर ठीक अगली दिन के रातरी के एक बचकर 24 मिनट तक चलेगा और शुक्यो प्रान चि बात करते हैं चुर्य ओर चंद्रमा का शमय शुरी उद्य का शुर्यास्त कश्य के शुबह के 6 बचकर 1 मिनट पर चंद्र रासी मिनट फर घराने वाला है च्थ DP जो कर 69 मिनट शेले कर ठीक दो पहर 12 बचकर 50 मिनट तक चलेगा आज का और शुब शमय यानि राहुकाल की बात करें तो यहां शाम के 5 बचकर 12 मिनट शेले कर ठीक शाम के 6 बचकर 48 मिनट तक चलेगा याद रखिएगा दोस्तों राहुकाल की शमय किशी भी महतपूर्ण कारी को आप बिल्कुल भी ना करें औरना आपके कारी में किशी भी प्रकार की विग्न बाधाय आशकती है ज्यानी चानक जी कहते हैं अगर जुकने से रिस्ता गहरा होता तो जुक जाओ पर हर बार आपको ही जुकना पड़े तो रुक जाओ हर बाध अगर दिल से लगाओगे तो रोते रह जाओगे इसलिए जो जैसा है उसके साथ वैशा ही बन कर रहो कॉन्फिडेंस यह नहीं है कि लोग आपको पशंद ही करेंगी कॉन्फिडेंस तो यह है कि अगर आपको ना भी पशंद करें तो भी आप ठीक हो क्यानी चानक कीजी कहते हैं कि जीवन में सुक प्राप्त करने के चार रास्ते होती है नंबर वन शदा दिमाग को ठंडा रखें नंबर दो शदा वक्त की कदर किजिए नंबर थीन भविश्य के लिए बशचा केजिए नंबर चार पावश्य जमिल पर रखें इंसान और श पूरे दिन की घटनाओं के जानकारी कुम बराशी जातकों के लिए कैसा रहेगा आश का दिन और क्या कहते हैं आश आपके शितारे हम पुरी विस्तार से जानेंगे इस वीडियो में आप शी अनुरोध है आप इसे अंत तक जरूर देखें किसी भी महेंगी चीज को खरिदन से पहले मरमत और नवी करन कर लें अपने नीजी वित में शंतूलन की तालाश करें अभी आप अपने माता या मालिकों से शंबंदित कोई भूरी खबर सुन सकते हैं यात्रा में देरी या उसके रद होने की भी संभावना है आपको इस बात का ध्यान रखना है नए विचा को बनाएं और जीवन का मजाले आप अपने बारे में क्या सुचती है या बात ज्यादा माइने नहीं रखती है माइन तो बर्ष इस बात की रखती है कि लोग आपके बारे में क्या सुचती है कुम्बराशी जात्कों के रिए अगर करियर की बात की जाए आश आप वीत धन या अपने किम्ति शामान को लेकर चिंतिद होगी आपको इश्मात का ध्यान रखना है किश्मत पर आप महरबान है और चल्द ही आपको कोई शुनहरे मौके मिलने वाले हैं आपको हम बताना चाहेंगे जिससे आप धन अरजित कर सकती हैं आपको यहां शमय योजना बना सकती हैं पिता या शिक्षा के लिए नए शंकट भरा हो शकता है नए विचारों और अल्पनाएं आपके लिए आपके जीवन को शमवार देंगे आपको मताना चाहेंगे कोई महत्वपुन यात्रा आपके शेडियूल या तिन चरिया में बलावला शकती है आपको इस बात का ध नहीं जीत सकते कुम्ब राशी जात्कों के लिए अगर लव लाइफ की बात की जाए तो परिबार आपके लिए सब कुछ है लेकिन जीवन साथी को नजर अंदाश नो करें आपको हम बताना चाहेंगे शोना को खुश रखकर आप भी खुश रहेंगे और इसके लिए आप आपको कुछ अधिक करने की आवश्यक्ता नहीं है आपको इस बात का ध्यार रखना है अपने गायन फैशन या कलाश से आप उन्हें खाश महसुस करा शकती हैं अभी यात्रा का भी योग है आश आपके दिमाग में कुछ नए और रोमेंटिक विचार हैं जिन से आप उत् अधिर धनुष आश आपके लिए गुलाबी दिन लेकर आ रहा है आप इसका पूरी तरश्य आनद लें दोस्तों अगर आप इस जानकारियां से शहमत हैं तो आप वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें और शाथ ही कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से चे मातादी जरूर को लिख दें धन्यवाद आपका दिन शुब हो